दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करूंगा नेटवर्क के बारे में। अगर खास करके यहाँ पर बात करूंगा Internet के बारे में, अगर आपको Internet जो आप यूज़ कर रहे हैं मोबाइल Internet, अगर आपको घर में नेटवर्क नहीं मिल रहे हैं, अगर आप कोई ऐसे एक village में रहते हैं जहाँ पर आपको बाहर तो अच्छे नेटवर्क मिलते हैं, बट जैसे ही आप घर में आते हैं वहाँ पर नेटवर्क मिलना बंद हो जाते हैं। नेटवर्क मिलते भी हैं तो सिर्फ कॉल कर सकते हैं, Internet काफ़ी स्लो चलता है या चलता ही नहीं है कई बार। उसी का sloution इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि बहुत कम लोगों ने बताया है अभी तक, और इसका sloution बहुत ही सिंपल है, हालांकि थोड़ा सा कॉस्टली है, बट यहाँ पर आपको जो स्पीड मिलेगी Internet की, क्योंकि यहाँ पर देखिए मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते थे कि हमारे पास ब्रॉडबैंड अवेलेबल नहीं है, क्योंकि हम village में रहते हैं, मुश्किल से नेटवर्क मिलता है, ब्रॉडबैंड तो दूर की बात है, वहाँ पर ब्रॉडबैंड अवेलेबल नहीं है, कोई भी ऐसी फैसिलिटी अवेलेबल नहीं जिससे Internet यूज़ कर सकते हैं। बट Internet तो यूज़ करना ही है, उनको Internet यूज़ करना है, बट फैसिलिटी है ही नहीं तो कहाँ से यूज़ करेंगे। फाइबर नहीं है, वायरलेस नहीं है, जैसे मैंने बताया था यहाँ पर एयर फाइबर की, तो वो तो है ही नहीं, बीएसएनएल का है ही नहीं, कोई सा भी Internet नहीं है, बट आपको मोबाइल टावर, मोबाइल नेटवर्क मिलते हैं। अब वो बात अलग है कि आपको कोई सा भी यहाँ पर नेटवर्क मिलता हो, फॉर एग्जाम्पल एयरटेल का, जियो का, बीएसएनएल का, कोई भी कंपनी का मिलता हो, उसका आप यहाँ पर जो है वो फ़ायदा ले सकते हैं। कैसे लेंगे वो इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा आफ्टर दिस इंट्रो। अब देखिए सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपको Internet चलाना है, आप मतलब Internet पे ही आपका पूरा काम होता है, तो आपको जो है वो नेटवर्क मिलना चाहिए सबसे पहले तो। अगर आपके यहाँ नेटवर्क फुल मिल रहा है और तो भी स्पीड नहीं मिल रही है तो फिर कोई काम का नहीं है। ये जो sloution बता रहा हूँ तो फिर कोई काम का ही नहीं है। अगर आपके यहाँ जब नेटवर्क नहीं आता है, नेट, जैसे आप बाहर जाते हैं कहीं पे, घर से बाहर जाते हैं या छत पे जाते हैं, तो आपको नेटवर्क मिलता है और वहाँ पर आपको अच्छी स्पीड मिलती है, जैसे छः सात एम बी पी एस मिल जाती है। तो आप सोच रहे हैं कि यार मैं घर पे बाहर जाता हूँ तो मुझे अच्छा नेटवर्क मिलता है और घर के अंदर आता हूँ तो नेटवर्क नहीं मिलता। तो इस प्रॉब्लम का sloution इस वीडियो में। बट अगर आपके घर में भी हैं आप और फुल सिग्नल मिल रहा है फिर भी स्पीड नहीं मिल रही, तो फिर उसका तो कोई sloution नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो आपको नेटवर्क दिया जा रहा है, जहाँ पे आप गांव में village में रहते हैं, वहाँ पर जो नेटवर्क दिया जा रहा है वो, वो उनको जो नेटवर्क, आपको जो नेटवर्क मिल रहा है वो एक वायरलेस के थ्रू मिल रहा है। जो आपके गाँव में टावर होगा वहाँ पर कोई फाइबर लाइन नहीं आई है, वो खुद ही वायरलेस जो है वो नेटवर्क ला रहे हैं। अब वो इसके बारे में मैं डिटेल में ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ, जो आप देख सकते हैं टावर कैसे काम करता है, मोबाइल टावर जो है वो कैसे काम करता है। उसको वीडियो को देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि कैसे वो जो टावर है वो वायरलेस भी काम करता है। मतलब कि आपके गाँव में जो टावर लगा है वो वहाँ तक फाइबर लाइन नहीं आई है, बट फिर भी वो टावर काम कर रहा है। तो इससे क्या होगा, आपको इस नेटवर्क तो फिर मिलेगा बट स्पीड नहीं मिलेगी, तो उसका तो कोई sloution नहीं है। बट अगर आपके साथ ऐसा होता है, आप घर में हैं, आपको अंदर हैं कमरे में जहाँ पर भी आप रहते हैं, वहाँ पर अच्छी स्पीड नहीं मिलती Internet की, बहुत स्लो स्पीड मिलती है, कॉल ड्रॉप की समस्या आती है, ऐसा कुछ होता है, तो कॉल का तो कुछ नहीं कर सकते। मैं सिर्फ यहाँ पर sloution बता रहा हूँ Internet का। आपको Internet चलाना है, कॉल वॉल नहीं भी लगे तो चल जाएगा, बट Internet चलाना है, Internet यूज़ करना है, तो उसका इस वीडियो में sloution बताने वाला हूँ। और थोड़ा सा यहाँ पर कॉस्टली हो सकता है, बट ये परमानेंट sloution हो जाएगा। मतलब अगर आप एक बार इसको देख लेंगे या फिर यूज कर लेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। अगर आ, मेरे हिसाब से जो मैं आपको कंडीशन बता रहा हूँ वो सारी फुलफिल हुई तो। तो देखिए कंडीशन ये है, कि आपके यहाँ पर नेटवर्क आ रहा है बट कम आ रहा है, यानी कि आप अगर घर में रहते हैं तो एक बार या दो बार सिग्नल आ रहे हैं, मतलब दो डंडे के आ रहे हैं सिग्नल के, और आपको यहाँ पर स्पीड मिल रही है, हल्की फुल्की स्पीड मिल रही है, नेट चल रहा है, तो ठीक है, वो कंडीशन आपकी एक कंडीशन आपकी फुलफिल हो रही है। अगर आप छत पे जाते हैं, दूसरी कंडीशन, अगर आप छत पे जाते हैं और वहां पर आपको फुल सिग्नल आ जाता है और अच्छी खासी स्पीड मिल जाती है, छः सात एमबीपीएस, दस बारह एमबीपीएस की स्पीड मिल जाती है और उसमें आपका काम हो जाता है, उसमें खुश हैं आप, तो आप सोच रहे हैं कि यार वही स्पीड मुझे नीचे मिल जाए, तो बिल्कुल ये पॉसिबल है और एकदम बेस्ट पॉसिबल है और उससे कहीं ज़्यादा मिलेगी। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, उससे कहीं ज़्यादा मिलेगी। छः सात एमबीपीएस आपको मिल रही है छत पे, तो जो ये सॉल्यूशन बता रहा हूँ इसमें आपको उससे कहीं ज़्यादा, उससे डबल भी मिल सकती है। तो कैसे ये होगा, क्या होगा, वो सब कुछ इस वीडियो में हम जानेंगे। तो पूरा वीडियो देखिए, बिल्कुल मिस मत करना। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए, कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जरूर से उसका रिप्लाई करूंगा। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर आपको एक जो है वो एक राउटर लाना पड़ेगा जिसमें सिम लग जाती है, ठीक है। तो जो भी मैं बता रहा हूँ, जो भी इक्विपमेंट बता रहा हूँ, वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा। मैं सिर्फ यहाँ पर जो है आपको एक शो कर दूंगा कि ये वाला है, तो एग्जैक्टली वो वाला नहीं लेके आना है आपको, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से लाना पड़ेगा। तो वो आप खुद ही कर सकते हैं। ये पूरा डीआईवाई है, मतलब आप ये सब कुछ खुद कर सकते हैं, आपको किसी को बुलाने की भी जरूरत नहीं है। कैसे करना है वो भी मैं इस वीडियो में बता दूंगा, और सिक्योरिटी का पूरा ध्यान आपको रखना है, ये मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दूं कि इसमें कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए तो वो सब आपके ऊपर है, मेरे ऊपर कुछ नहीं है। सिर्फ मैं यहाँ पर मैं सजेस्ट कर रहा हूँ कि ऐसा करने से आप जो है आपको नेटवर्क मिल सकता है, और ये इलीगल भी नहीं है, ये लीगल तरीके से आप कर रहे हैं। यहाँ पर मैं नेटवर्क बूस्टर की बात नहीं कर रहा हूँ। नेटवर्क बूस्टर जो होता है वो पूरा टोटली फेक होता है, उसमें सिर्फ फेक सिग्नल मिलते हैं। मतलब नेटवर्क बूस्टर एक तरह से ये होता है कि आपको अगर सिग्नल नहीं मिल रहे मोबाइल में तो सिग्नल मिलने लग जाएंगे, उसके अलावा कोई इंप्रूवमेंट नहीं होगा। तो नेटवर्क बूस्टर की तो बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पर मैं। नेटवर्क बूस्टर तो आपको यूज करना ही नहीं चाहिए, वो तो एकदम बकवास होता है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं फोर जी राउटर की, यानी कि बहुत सारे मार्केट में राउटर आते हैं, शायद आपको पता नहीं होगा, जिसमें फोर जी जो राउटर आते हैं उनमें फोर जी सिम लग जाती है। अब उस सिम के हिसाब से किसी राउटर में जो सिम लगती है वो ड्यूल सिम वाले भी होते हैं, कोई राउटर ऐसे भी आते हैं जो सिंगल सिम वाले होते हैं। अब यहाँ पर राउटर भी काफी सारे अलग-अलग तरीके के होते हैं। एक डिश एंटीना, जिसको डिश जो आती है, डिश में भी कई बार क्या होता है, मोडेम होता है, डिश में ही सिम लग जाती है, वो थोड़े से कॉस्टली आते हैं, दस बारह हज़ार पंद्रह हज़ार के आते हैं। और बहुत सारे राउटर ऐसे आते हैं जो नॉर्मल जो राउटर होता है उसी में सिम लग जाती है और आपको एक डिश अलग से लानी पड़ती है और वो आपकी छत पे लगानी पड़ती है और वहां से आपको सिग्नल मिलेगा और वो फिर पूरा कवरेज करेगा। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको बात कर रहा हूँ जो जिसमें जो डिश होती है उसी में सिम लग जाती है और वहीं से एक लेन केबल आती है और वो एक आप राउटर में लाके लगा लें, या फिर डायरेक्टली आप उसको आपके सिस्टम, अगर आपके पास लैपटॉप है, लैपटॉप में यूज करेंगे तो वहां पर आपको जो है वो नेट नेट चलने लग जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं सिंपली उसके बारे में बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको मतलब दस या बारह हजार रुपए का खर्चा होगा, आपका एक डिश डिश एंटीना बोल सकते हैं उसको, डिश बोल सकते हैं, वो आएगी। वहां पर आपको जो है वो उस तरह से प्लेस करना है जिस तरह से आपको, जिस तरफ आपका टावर है उस डिश को आप उस तरफ जो है वो सेट कर देंगे जहां पर आपका टावर है, और अच्छी हाइट पे जो है वो करना है। आपको एक पोल लेना है, पोल पे अच्छा उसको कस देना है, टाइट जो है वो कस देना है, और नीचे छत पे, छत पे कहीं पर उसको अच्छा सा कस देना है ताकि आपका जो लूज नहीं हो कहीं से भी और उस तरफ डायरेक्शन होनी चाहिए जिस तरफ टावर है, और आपको वहाँ पर सिग्नल जो है वो फुल मिलेंगे। वो सब कुछ उस डिश में बताने लग जाएगा कि हाँ ये फुल सिग्नल मिल रहे हैं नहीं मिल रहे। उस, उस जो डिश है उससे एक लेन केबल आएगी, वो लेन केबल आपको परचेस करनी पड़ेगी, वो अलग से शायद थोड़ी सी मिलेगी बट आपको बड़ी वाली परचेस करनी पड़ेगी। तो जितनी जितनी आपको हाइट पर रखना है उतनी आप परचेस कर ले, और जहाँ पे आपको ले जाना है उस लेन केबल को, जहाँ पे आपको Internet चाहिए वहाँ पर उस रूम में आप उस लेन केबल को ले जाइए। वहाँ पर आपको साथ में एक एडाप्टर मिलेगा जिससे वो डिश को पावर मिलेगी, जो क्योंकि हम लेन केबल से जो है वहाँ पर पावर भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं Internet के साथ साथ, तो वो पावर मिलेगी। और साथ में एक लेन केबल जो कन्वर्टर आएगा उसमें वो कोई दिक्कत नहीं है, कन्वर्टर मिलेगा आपको डिश के साथ मिलेगा। तो वो कन्वर्टर एक जो है वो एक कन्वर्टर आपको जो दे दिया जाएगा लेन पोर्ट का। अब लेन पोर्ट जो है वो आप आपके राउटर में लगाओ, जो भी एक राउटर लाएंगे आप, हज़ार रुपये का राउटर मिल जाता है ईजिली, हज़ार रुपये का राउटर लाइए, उस लेन को जो लेन आ रही है उसको उस राउटर में लगाइए, कोई कॉन्फ़िगरेशन करने की जरूरत नहीं है, just plug and play, plug and play करना है, कॉन्फ़िगरेशन करने की जरूरत ही नहीं। जैसे आप राउटर में लगाएंगे और उसको चालू करेंगे और वाईफाई आ जाएगा और उस वाईफाई को आप यूज़ कर पाएंगे, और उसकी जो स्पीड होगी वो ट्रस्ट मी आपके जो मोबाइल में मिल रही होगी उससे कहीं ज़्यादा होगी, क्योंकि जो नेटवर्क मिलेगा वो फुल मिलेगा और आपके पूरे घर में आप उससे डिवाइस जितने कनेक्ट करना चाहे कर सकते हैं। फिर डिपेंड करेगा आपकी स्पीड के ऊपर कितनी स्पीड, स्पीड मिल रही है। और वो जो सिम होगी वो सिम नॉर्मल सिम आप कोई से भी ला के लगा सकते हैं, जो आपने फ़ोन में यूज़ करी है वो भी आप उसमें निकाल के लगा सकते हैं, वो भी चल जाएगी उसमें। तो इस तरह का पूरा सेटअप आपको करना पड़ेगा। बस यहाँ पर जो कॉस्टली आए, कॉस्ट आएगा, मेन जो कॉस्ट है वो सिर्फ जो है वो डिश का। और ये डिश जो दो तीन अलग अलग तरह की डिश जो है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारी अलग अलग तरह की डिश आती है और बहुत सारी ऐसी भी आती है, मतलब बहुत सारे ऐसे इक्विपमेंट भी आते हैं जिसमें राउटर में सिम लगाने की ज़रूरत पड़ती है और वहाँ पर फिर एंटीना हमें अलग से लगाना पड़ता है। तो वो वाला थोड़ा सा आ, कम यूज़ करिएगा, वो यूज़ मत करिएगा, अदरवाइज वहाँ पर स्पीड का थोड़ा सा इशू आ सकता है। बेस्ट वाली डिश का लिंक भी दूंगा, वहाँ पर आपको जो है वो एकदम आ, बहुत ईजी है, मतलब कोई भी अगर फिट कर देगा उसको, डंडे पे एक पोल लेना है, पोल पे फिट करना है और लेन ला के लगानी है और फिर राउटर में लगानी है और दैट्स इट. यही सेटअप होगा और कुछ भी नहीं होगा। और डायरेक्टली प्लग एंड पे है, बहुत सिंपल है। दो चार जो बेस्ट जो डिश है उनका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप उनको परचेस कर सकते हैं। ये सॉल्यूशन एकदम बेस्ट होगा। वहां पर कॉलिंग आप नहीं कर सकते हैं बट हाँ Internet आप यूज कर सकते हैं और ये बेस्ट तरीका Internet यूज करने का। ये बात ध्यान रखिए कि अगर मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि अगर आपके यहाँ पर फाइबर अवेलेबल नहीं है तो इसको तभी करिएगा जब आपके यहाँ पे फाइबर अवेलेबल नहीं है, फाइबर अवेलेबल नहीं है, कोई भी तरह का ब्रॉडबैंड अवेलेबल नहीं है, तब आप ये कर सकते हैं, क्योंकि इसमें इनिशियल इन्वेस्टमेंट है, सिर्फ वन टाइम लगेगा आपका, वो भी डिश का चार्ज लगेगा। बाकी तो आप नॉर्मल रिचार्ज कराते हैं डेढ़ जीबी दो जीबी या अनलिमिटेड जितना भी कराएं आप उस हिसाब से आप करा सकते हैं, तो उसमें आपका यहाँ पर उतना खर्चा होगा। बाकी वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, दस हज़ार रुपये बारह हज़ार रुपये जितने भी डिश के लग रहे हैं वो एक बार लगेंगे और आपका Internet का काम जो है, Internet की जो प्रॉब्लम है वो हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी। तो ये इस तरह का आपको जो है वो पूरा सॉल्यूशन मिलता है। इसके अलावा देखिए कोई भी सॉल्यूशन नहीं है कि आप अगर Internet यूज़ करना चाहते हैं तो किसी और तरीके से कर लें, कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। फिर तो एक ही सॉल्यूशन है कि जहाँ पर भी Internet मिल रहा है आपके नज़दीकी गांव में, वहाँ से एक फाइबर लाइन लाएं आपके गांव तक और वो पूरा सेटअप करें। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा, मतलब आप सोच के देखिए कितना कॉस्टली होगा वो। तो मेरे हिसाब से यही वाला sloution बेस्ट रहेगा आपके लिए अगर आप Internet यूज़ करना चाहते हैं और गाँव में ही, village में ही, आपके village में ही यूज़ करना चाहते हैं और आपके यहाँ पर कंडीशन सारी जो है वो मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको, और नीचे डिस्क्रिप्शन में देखूंगा कंडीशन क्या क्या होनी चाहिए आपके यहाँ पर, ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगर फिर भी समझ में नहीं आ रहा है वीडियो को फिर से देखिए, कंडीशन सारी आपको पता चल जाएगी। I hope आप समझ गए होंगे। कोई भी कंफ्यूजन हो आप कमेंट सेक्शन खुला है आपके लिए, कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं जरूर से उसका रिप्लाई करूंगा। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लो, वहां पर भी मैं आपको रिप्लाई कर सकता हूँ, वहां पर भी आपकी प्रॉब्लम की sloution मैं दे सकता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर से इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने उन फ्रेंड्स के साथ में यार जो village में रहते हैं और Internet का sloution ढूंढ रहे हैं कि Internet कैसे यूज करें, कि स्टेबल Internet कैसे यूज करें, तो यही sloution है, आप ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन के साथ, ताकि आगे आने वाली वीडियोस आपको मिलते रहें। That's all for this time, thanks for watching.